ये वीडियो उनके लिए बना रहे हैं जो पलायन कर रहे हैं या जो फेस्बुक और सोशल मीडिया का गेम खेल रहे हैं जिससे पलायन बढ़ रहा है याद करिए 23 जून 2018 को थाइलेंड की एक केम एक गुफा में बारा बच्चे जिनकी आयू 11 वर्ष से लेकर और 16 वर्ष की थी और उनका जो सबसे बढ़ा जो कोश था उसकी आयू 24 वर्ष की थी वो उस केम में घुस गए और घुसने के बाद वहाँ पानी आ गया और पानी आने के बाद आपको पता है कि वो कितने दिन वहाँ फसे रहे भूंक प्यास के साथ कितने दिन फसे रहे वो फसे रहे 23 जून सन 2018 से लेकर और 11 जुलाई 2018 तक यानि कि लगबख सत्रा है अठारा दिन आपको मालूम है कि वो 11 वर्ष से लेकर और 16 वर्ष तक के बच्चे जीवित क्यों रहे कैसे रहे क्योंकि उन्होंने धैर का परचे दिया उनका जो सबसे बड़ा सीनियर जो 20 वर्ष की थी वो धैर बनाने में सफल रहा और 18 दिन तक लोगों को भूख प्यास के साथ उन बच्चों को जहां डेल किलोमीटर अंदर आपको अंदाजा भी है कि रोड से या रोशनी से डेल किलोमीटर अंदर बच्चे फस गए थे और उस डेल किलोमीटर अंदर पानी नहीं थी जब पहली बार टॉर्च मारा गया तो उस समय बच्चों को दीख नहीं रहा था बच्चे कैसे रहे होंगे उनके माबाप कैसे रहे होंगे और पूरा विश्व उनको बचाने पर पागत लगा रहा था पूरे विश्व की शक्तियां उस पर लगी थी लेकिन वो कुद्रत का ऐसा समय आ गया था कि कुद्रत ऐसा नहीं चाहती लेकिन धैर का परचे उन थाइलेंड के बच्चों ने दिया परिवारों ने दिया वहां की जनता ने दिया और उस धैर के परचे के का नतिजाई ये निकला कि वो सब के सब जीवित बच पाए तेरा बच्च जनता है या जैसे आप पलाइन कर रहे हैं दिल्ली से या महानगरों से अगर वो आपकी तरह उस समय उस समय वह पलाइन किये होते हैं या भड़बढा गये होते या परेशान हुए होते तो आपको अंदाजा है एक बिजीवित नहीं बस सकता लोगों को मुझे लगता है कि ये एक शक है कि मुझे भोजन तो सरकार पहुचा देगी लेकिन इसका किराया कौन देगा इनकी जो और समस्या हैं उनका समधान कैसे होगा तो मुझे लगता है कि एक किराया बड़ी समस्या हो सकती जिसकी वज़े से लोग पलायन कर रहे हैं बाकी लोगों को मैं कहना चाहू मैं हाथ जोड़कर विनिती करता हूँ कि इस समय देश को आपकी अवशक्ता है अगर आज आप साथ ना आए तो आपको कभी भी ये देश माफ नहीं करेगा याद करो उन लोगों को जो 1857 की करंती के समय पर भूंकों में भूंकों रहे होंगे याद करो उन लोगों को जो म मतीजा निकला कि हम स्वतंत्र हो गए मैं याद करवाना चाहता हूँ कि हमारे पूर्वजों ने जो हमको दिया नवरात्रे का ब्रत लौंखोटक कर पानी पी कर क्या आप आज धेर का परचे नहीं दे सकते एक ब्रत नहीं रख सकते पंदरा दिन का अगर भोजन की कमी है त सरकार एक काम के लिए पहुचेगी सरकारें आज की ऐसी नहीं हैं जो अपने आपको समर्पित नहीं कर रहे हैं चाहें वो दिल्ली के सरकार हो उत्तरप्रदेश के सरकार हो बिहार के सरकार हो सरकारें सब एक जुट तिखाई दे रही हैं कुछ पॉलिटिशन को छोड़ कर इसलिए वो सब समर्गते हैं, वो सब खजाने उन्होंने खोल दिये हैं, वो खजाने खाली कर दिये हैं, लेकिन उनके implementation में आपको समय लगेगा, आप ऐसे उसको सोच कर चलिए, कि जब जिस समय रेड लाइट खुलती है, तो रेड लाइट खुलते ही आपकी पीछे खड़ी मैंने देखा दिली में कुछ ट्रक सबजी लेकर यहां पर आये थे, और वो खड़े हुए मोहले में, उन्होंने तीस रुपए पर केजी हर चीज एनाउंस कर दी, मोहले के एक एक करके लोग गए, और उन्होंने सामान खरीदा, और सामान खरीद कर घर चले आए, सरकारें कर रही है, सरकारों को ऐसा installment लगाने पड़ेंगे, सरकारों को गली-गली मोहले-मोहले जैसे voter ID बनती है न, जैसे vote center बनते हैं, उन्हों वो centers पर कुछ लोगों को बिठाना पड़ेगा, उन्हों स्कूलों में जहां पर voting होती है, वहां पर कुछ लोगों को बिठाना पड़ करनी चाहिए, लोगोकिन किराय के लिए दिली सरकार को गोशना करनी चाहिए, कि मैं च enrollment में किराया पूर रूप से वेन लगा रहा हूं नहीं लिए जाएगा, एक महने के लिए पूर रूप से माफ कर दिया जा रहा है, और ऐसा मांगने वाले को जेल और कारवाई हो सकती उसकी सूचना दीजे मुझे लगता है ऐसा दिली में भी कर देना चाहिए और देश के हर महानगर में कर देना चाहिए जहां पर इस तरह की इतरास्थी हो रही है या जहां पर भी आवश्रक्ता पड़े बहाँ पर ऐसी घोष्णा करके तो मैं फिर से कहना चाहता हूँ कि मेरे मुसल्मान भाई आप हिंदू मुसल्मान को खेलना बंद कर दीजे क्योंकि ये मुसल्मान वो हैं जिनके पूरवज हिंदू थे ये हमारे ही पूरवजों की संताने हैं इसलिए अगर गलत रास्ते पर भटक गए हैं तो इनको किटसाइज करना बंद करिए दुखत गड़ी में इनको साथ लीजे इनको समझाईए इनको एजुकेट करिए अगर आप इनको आज भी एजुकेट न कर पाए जब ही जीवन भर एजुकेट नहीं कर पाएंगे ये मज़ितों में इखटे हो रहे हैं ये इखटे-खटे घूम रहे हैं ये कह रहे हम नहीं मानते ये सब को ध्यान रखना चाहिए कि जब मर्का मज़ित बंद हो सकती है जब हज का इस्थान बंद हो सकता है तो हिंदुस्तान में क्यों नहीं हो सकता ये जब इरान में तरासदी आ सकती है जिसको लगता है कि मुसल्मानों पर तरासदी आ रही जब इरान में तरासदी आ सकती है जब खाड़ी में तरासदी आ सकती है खाड़ी के हर कंट्री को लॉक आट किया जा सकता है तो भारत ऐसा कैसे हो से हैं आप हिंदूओं के ही वंशज हैं कनवर्ट किसी कारण से हो गए हैं कोई पुझा पता दिया अपने अपना लिए हो लेकिन आज हम सब को आवशकता है कि हम सब मिलकर इस तराजदी से लड़ें आप अगर रोजा मानते हैं तो एक महिने के लिए रोजा रख सकते हैं एक महिने भूंके रह सकते हैं तो क्या इस तराजदी में एक महिने के लिए आप साप सुत्रे स्वक्षब और रोजे के तरह नहीं रह सकते हैं जब सावन के महिने में हमारी माताय महिने एक महिने के ल रखा जा सकता, मैं आवाहन करता हूँ, एक एक वेक्ति से जो महानगर छोड़के जा रहे हैं, आप देश को संकट में डाल रहे हैं, आप अपने बच्चों को संकट में डाल रहे हैं, खुद को भी संकट में डाल रहे हैं, एक वेक्ति को कोरोना का मतलब है, पूरे परिवार का समापन हो जाना और उसका इलाज सिर्फ एक है जो सरकार बार-बार कह रही है कि आप कॉरिंटाइन हो जाएए आप एकांतवास में चले जाएए मैं आवान कर रहा हूं कि इसको सब को अपनाना चाहिए आप थाइलेंड को याद करिए थाइलेंड के बच्चे जो 18 दिन अंदर रहे आप याद करिए ऐसी बहुत सारी विश्व में तराजदी आई जिसमें लोग फस गए दो तीन तीन चार चार महीने फसे रहे लेकिन उन्होंने धहर नहीं खोया इसलिए वो जीवितर है जिन्होंने धहर खो दिया वो मृत्यू के घाट उतर गए वो मृत्यू के काल में चले गए सरकारों ने खाजाने खोल दिये हैं आपको सिर्फ धहर रखना है आप तक पहुँच जाएंगे आप जिस प्रकार से मोबाइल चलाते हैं वाटसेप चलाते हैं टीवी देखते हैं वो देखिए वहाँ से इंफॉर्मिशन आ रही है और बाकियों को मैं कहता हूँ कि रॉंग इंफॉर्मिशन फिलाना बंद कर दीजे धन्यवाद